दस साल बड़े लड़के से कीथी शादी खोलेगा अनामिका के साथ करोड के सवाल का रहस्या के बीसी सीजन व्रिन नौ को उसका पहला करोड़ पती मिल चुका है वैसे ही कहना ज्यादा सही होगा कि करोड़ पती मिल चुकी है दो अक्तूंवर को खेलते हुए तीन अक्तूंवर के लिए रोल ओवर कंडेस्टन्ट बनी जमशेदपुर की अनामिका मजूंदार करोड़ पती बन चुकी है ये ख़वर तो पहले ही सामने आ चुकी है आज उन से पूछे जाने वाले साथ करोड़ रुपए के सवाल का रहसे भी खुल जाएगा मगर इस बीच अनामिका से जुड़ी कई और दिलचास्प बाते भी सामने आ रही है शो के दौरान ही उन्होंने कई बार जिक्र किया कि वह हमेशा से सोशल वकर बनना चाहती थी मगर बात सिर्फ इतनी ही नहीं है एक इंटर्व्यू के दौरान अनामिका ने ये भी कहा कि वह मदर टेर्रेसा के कदमों पर चलते हुए समाज की सेवा करना चाहती थी वह कभी भी शादी करके घर नहीं बसाना चाहती थी लेकिन उनकी मा की इच्छा की कि वह शादी कर ले और इसी वजह से उन्हें अपने सपने को भूल कर शादी करनी पड़ी पती पत्नी में तनाव उन्होंने बताया कि उनके पती सत्य प्रिया मजूमदार पेशे से एक गवर्नमेंट कांट्राक्टर हैं लेकिन वह उम्र में उनसे दस साल बड़े हैं इस वजह से शादी के शुरू आती कुछ दिनों तक उनकी जिन्दिगी काफी तनाव में रही फिर उनके दो बच्चे हुए और इसके बाद अनामिक ने अपने सोशल वक्त के लिए फिर से समय निकालना शुरू किया इसे लेकर भी पती पत्नी के बीच में काफी तनाव रहा शो के दोरान दिखाए गई एक वीडियो में भी ये सामने आया कि उनके पती को अनामिका का सोशल वक्त करना कुछ खास पसंद नहीं है वह चाहते हैं कि पत्नी परिवार संभाले और बच्चों को ज्यादा समय दे पहले ही सवाल पर अटा गई थी अनामिका से पूछा गया पहला सवाल फिल्मों से संबंदित था उन्होंने कहा कि वह फिल्में नहीं देखती और उन्हें इस सवाल का जवाब नहीं आता है हाला कि बाद में उन्होंने अखबा में पढ़ी हुई खबर को याद करके सवाल का सही जवाब दिया था ये सवाल आई उश्मान खराना की फिल्म से संबंदित था इसे लेकर आयूशमान ने ट्वीट भी किया था, के बीसी में अपनी फिल्म के बारे में पूछे गए इस सवाल से वहा काफी खुश थे, छोटी छोटी खुशियां, टिक.twitter.com स्लाश आर चार काफस्त्री पी, आयूशमांक राना आट आयूशमांक अक्टोबर 2nd 2017 मां भी बन सकती थी, करोड़ पती अनामिका के साथ शो में जोड़ीदार के रूप में मौजूद थी उनकी मा, महभारत के एक सवाल पर जब अनामिका इट की, तो उन्होंने जोड़ीदार लाइफ लाइन ली और अपनी मा को मदद के लिए बुलाया। ज्यादा तर एपिसोड में आए जोड़ीदारों से एक दम अलग उनकी मा ने आते ही पूरे कॉन्फिजेंस के साथ सही जवाब बताकर अनामिका को 12,50,000 रुपे जीतवा दिये। सिर्फ इतना ही नहीं शोग के दौरान पूछे जाने वाले ज्यादा तर स्वालों के जवाब उन्हें आते थे। अमिताब बच्चन ने उनसे पूछा भी कि क्या वा उन्होंने कभी नहीं सोचा कि बीसी में आने के बारे में। इस पर उनका जवाब था कि उनकी बेटी भी उन्हीं का अंश है उसका वहाँ होना ही उनका वहाँ होना है। वैसे बता दे कि अनामिका की मा को पढ़ने का काफी शोग है। वह अकसर कुछ न कुछ पढ़ती रहती है। इसी का नतीजा है कि वह ज़्यादा तरसेवालों के जवाब जानती थी पीपल का पेधह बेस्ट फ्रेंड शो के दोरान ही अमिताब बच्चन ने अनामिका के बेस्ट फ्रेंड का भी जिक्र किया इसे सुनकर पहले तो अनामिका घबरा गई मगर जब अमिताब ने उन्हें पीपल के पेड़ की याद दिलाए तब उन्होंने अपने इस दोस्त के बारे में बताया दरसल अनामिका के घ़र की खिड़की से दिखने वाला सौ साल पुराना पीपल का पेड़ उनका बेस्ट फ्रेंड है उन्होंने बताया कि एक समय ऐसा भी था जब वह डिपरेशन में चली गई थी और अपनी जिंदगी से हार मान ली थी तब इस पेड़ से एक खास अटेच्मेंट ने ही उन्हें बचाया था उन्होंने कहा कि वह अक्सर खाली वक्त में इस पेड़ से बात करती है